नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव। आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम Baat Apne Desh Ki। दोस्तों, Baat Apne Desh Ki इसलिए कार्यक्रम का नाम रखा है क्योंकि इसमें जो भी बात होगी वो देश की होगी, देश से जुड़े लोगों की होगी, देश की जनता की होगी, देश की समस्याओं की होगी, देश के समाधान की होगी, देश की राजनीति की होगी। क्योंकि अगर हम बात देश की करते हैं तो देश ही सर्वोपरि होता है, पर देश सर्वोपरि आम जनता के लिए है, पर यहाँ पर व्यवस्थाएं ऐसी लागू हो रही हैं, ऐसी जरूरतें लागू हो रही हैं, ऐसी नीतियां लागू हो रही हैं जो कि आम जनता को नुकसान दे रही हैं, उनके लिए परेशानी का सबब बन रही हैं, कारण बन रही हैं। अगर हम बात करें मोबाइल कंपनियों की, तो मोबाइल कंपनियां जो कि लगातार कहती थी कि हम सस्ता टैरिफ दे रहे हैं, 2016 में जियो ने जब शुरुआत की थी तो मुफ्त की टैरिफ और मुफ्त की जो कॉलिंग है, डेटा है, उसकी आदत डाली और वह वही जियो अपने टैरिफ बढ़ा चुकी है। अन्य कंपनियां, चाहे एयरटेल की बात करें या वोडाफोन बीआई की बात करें, उनके भी टैरिफ 20 से 25% महंगे हो गए हैं। पर इसका खामियाजा कौन भुगत रहा है? इसका खामियाजा भुगत रहा है आम जनता। दोस्तों, देश में लगभग लगभग 100 करोड़ मोबाइल यूजर हैं, जिसमें 90 करोड़ जो मोबाइल यूजर हैं वो प्रीपेड चलाते हैं, जो टैरिफ लेते हैं, महीने का प्लान लेते हैं, चाहे वो कॉलिंग का हो, चाहे डेटा का हो, चाहे एसएमएस का हो या अन्य किसी चीज का हो। पर सबसे बड़ी बात यह है कि इन सारे प्लानों को महंगा कर दिया गया है। टेलीकॉम कंपनियां अपनी नीति बताती हैं, 4G बताती हैं, 5G बताती हैं, पर सबसे बड़ा नुकसान जो जनता को यह है कि जो 4G के नाम पे 2G की स्पीड मिलती है, कनेक्टिविटी की आपको पता ही है कि कनेक्टिविटी की क्या स्थिति है। केवल और केवल जो आम जनता है उसको गुमराह करने का जो प्लान है यहाँ टेलीकॉम कंपनियां कर रही हैं और आम जनता लूटी जा रही है। मैं आपको अगर प्लान महंगे की बात कर लूं तो लगभग लगभग रिलायंस जो कंपनी है उसने अपने प्लान को 21% महंगा किया है। एयरटेल की बात करें तो इन्होंने अपने प्लान को 20 से 25% महंगा किया है और वीआई की बात करें तो इनका प्लान भी लगभग लगभग 20 से 25% महंगा हो गया है। यानी कुल मिला के मान लें कि जो सिम कार्ड है, कॉलिंग डेटा के लिए जो अब जो अब तक कम पैसा खर्च करना पड़ता था, अब आपको ज़्यादा पैसा खर्च करना पड़ेगा। मुफ्त की जो जमाने थे वो लद गए हैं दोस्तों। तो सबसे बड़ी बात यह है कि प्लान क्यों महंगे होते हैं। कंपनी अलग अलग बात बोलती है, बोलते हैं कि हमको 5G में निवेश करना है, कोई बोलता है कि हमको भारत सरकार का पैसा देना है, 1 लाख करोड़ बीआई का बकाया है जो कि भारत सरकार को उनको देना है।
निवेश बनाना है, टावर लगाना है, तमाम चीजें करना है, पर इन सारी व्यवस्थाओं की जो कीमत है वो आम जनता क्यों चुकाए? सबसे बड़ा प्रश्न आज यही है। और आम जनता ही इसकी कष्ट भोगी क्यों बने? पहले जब जियो 2016 में आई थी तो मुफ्त का प्लान दिया गया था एक साल का, इसमें आप काम करिए आराम से, खूब डाटा खूब कॉलिंग। अब वही जियो कंपनी प्लान महंगे करती जा रही है, शुरुआत करती है। एयरटेल भी आई ने पिछले हफ्ते ही महंगा कर दिया है और जियो का यानी कल यानी एक दिसंबर से इनका प्लान भी महंगा हो गया है। पर सबसे बड़ी बात यह है कि इसका जो भाजन है वो कौन भुगत रहा है, वो है देश की जनता। तो देश की जनता को भी इसलिए कुछ सोचना चाहिए। अब जो ट्राई है, जो telephone regulatory authority of India है, उसको इस पे कोई प्रयास करना पड़ेगा, उसको इनकी जो टेलीकॉम कंपनियां हैं उसकी मनमानियों को रोकना पड़ेगा। मैं आपको बता दूं कि जो जियो के दाम हैं वो लगभग लगभग सब प्लान में बढ़ गए हैं, एयरटेल के दाम भी बढ़ गए हैं, वोडाफोन के दाम भी बढ़ गए हैं। और सबसे बड़ी बात है कि जो इनके शेयर हैं प्रीपेड बाजार में, मोबाइल फोन की हिस्सेदारी बाजार में है, वो सबसे ज़्यादा है। अगर हम हिस्सेदारी की बात करें तो लगभग लगभग जियो की हिस्सेदारी सैंतीस परसेंट है, जो कि मोबाइल यूजर जियो के हैं। तीस परसेंट, तीस परसेंट जो मोबाइल यूजर है वो एयरटेल के हैं और तेईस परसेंट जो मोबाइल यूजर हैं वो वी आई के हैं। पर सबसे बड़ी बात यह है कि इन प्लान के बावजूद अब तक कोई ट्राई का कोई आदेश नहीं आया। किन ज़रूरतों के चलते ये रेट बढ़ाए गए, इन पे क्या नीति लागू की, ट्राई अब तक सुस्त अवस्था में बैठी हुई है, कोई सुनवाई नहीं है। हालांकि कुछ कमेंट्स जाते हैं, तमाम चीज़ें कहा जाती हैं, शिकायतें की जाती हैं, कंप्लेंट्स होती हैं, पर अब तक वही होता है, ढाक के तीन पात, सुनने वाला कोई नहीं है। कंपनियों की मनमानी जारी है, जब मन होता है रेट बढ़ा देते, जब मन होता है टैरिफ घटा देते, जब मन होता है फिर बढ़ा देते हैं। घटने वाली बात तो कम ही होती है, बढ़ती ही है। हाँ, पहले भी लगातार बढ़ रहे थे, पर जिस तरह से 2016 में जब जियो आई थी उसने सस्ते प्लान की शुरुआत की थी, वो गौरतलब थी। उसके बाद अन्य कंपनियों ने प्लान घटा लिए थे और तब से प्लान लगातार चल रहे थे। पर जिस तरह से आज पिछले हफ्ते से प्लान बढ़े हैं, कल जियो के प्लान बढ़ गए हैं, तो अपने आप में सवालिया प्रश्न ये है कि क्या ट्राई इन पर कोई कार्रवाई करेगी या इनकी समीक्षा होगी? किन जरूरतों के चलते प्लान बढ़ाया गया, क्या चीज महंगी हो गई देश में जो इन कंपनियों ने अचानक अपने प्लानों को 20 से 25 परसेंट महंगा कर दिया। 5 परसेंट भी नहीं, 10 परसेंट भी नहीं, सीधे 20 से 25 परसेंट। इसका जिम्मेदार कौन है? इसका जिम्मेदार कौन है? ये आज तक एक प्रश्न चिन्ह है। ट्राई के अपने नियम कायदे हैं, अपने नीतियां हैं, पर इन जो कंपनियां हैं, मोबाइल कंपनियां हैं जो कि आपको टैरिफ देती हैं, डाटा देती हैं, कॉलिंग देती हैं, वो अब तक केवल केवल और केवल बढ़ा रही हैं, घटाने का कहीं भी नाम नहीं है। केवल आम जनता से पैसा लिया जा रहा है, कनेक्टिविटी की सबको पता ही है, पोर्ट की क्या स्थिति है, केवल प्रचार हो रहा है। और इसके साथ ही साथ मनमाने ढंग से जो यूजर्स हैं उनके पैसे भी काट लिए जाते हैं। जो आपका प्लान लेते हैं, अगर टैरिफ नहीं है और पैसे डलवाता है अपने मोबाइल अकाउंट में तो भी उसके पैसे निकल जाते हैं। कस्टमर केयर पर सुनवाई चलती रहती है, प्लान वापस नहीं होता है, ना ही वो पैसे वापस किए जाते हैं। तो सबसे बड़ी बात यह है कि जो एक कंपनियां हैं वो कब इस लगाम को, इस मनमानी को बंद करेंगी, कब ट्राई इन पर कोई एक्शन लेगा, ये अपने आप में आज भी यह प्रश्न है। और ये प्रश्न जब तक बना रहेगा जब तक जियो, एयरटेल, वीआई जैसी बड़ी कंपनियां इस में कोई शुरुआत नहीं करेंगी, इसकी उत्तर नहीं देंगी कि कब इस तरह की जो कार्रवाई है वो ट्राई करे और तब आम जनता को इस मुद्दे से निजात मिलेगी। दोस्तों, अगर मनमानी की बात करें तो ये तो मनमानी हो गई। सबसे पहले देश के लोगों को टेलीकॉम कंपनियों ने इस तरह के सस्ते प्लान की लत डाली, लत डाली और ये बताया कि आप आराम से चलाइए, चाहे आप देखिए, चाहे होटल देखिए, चाहे आप अपने घर की जो संयुक्त परिवार में रहते हैं वो अपनी डाइनिंग टेबल पर देखें, मोबाइल चलाते रहते हैं, बस स्टॉप देखें, जहां पर कोई भी व्यक्ति जो मोबाइल चलाता है, एंड्रॉयड चलता है या अन्य मोबाइल चलता है, या फिर कॉलिंग में व्यस्त रहता है, या फिर मोबाइल डाटा में व्यस्त रहता है, पिक्चरें देखता रहता है, तमाम चीज़ें हैं, ज़रूरत यूज करता रहते हैं और व्यस्त रहते हैं। तो लत जो लग गई थी उस लत का ही खामियाजा अब आम जनता भुगत रही है। जिस तरह से आज टेलीकॉम कंपनी अपने हर समय रेट महंगे करते रहती है, कोई सुनवाई नहीं है, कनेक्टिविटी कोई पूछता नहीं है और तमाम ऐसी ज़रूरतें हैं जिन पे आज भी आम जनता का गला काटा जा रहा है, उनकी जो जेब है उस पर कैसी चलाई जा रही है। पर सबसे बड़ी बात यह है कि telecom regulatory authority of India अब तक इस मामले पर चुपचाप बैठी हुई है। कंप्लेंट जाती है तमाम, 28 मई 2021 को भी तमाम कंप्लेंट गई थी। टेलीफोन रेगुलेटरी ऑफ इंडिया ने एक बयान भी जारी किया था कि हम देख रहे हैं कि इस तरह की जो मनमानी हो रही है उस पर लगातार कंप्लेंट आ रही है और हम टेलीकॉम कंपनियों से बात करेंगे, पर ये बात कब होगी पता नहीं, इस पर कार्रवाई कब होगी पता नहीं, इस पर कम कब होंगे रेट पता नहीं। पर सबसे बड़ी बात यह है कि जिस तरह से ये प्लान महंगे किए गए उससे लाभ क्या होता है। लाभ केवल और केवल टेलीकॉम कंपनियों को होता है। उनकी नीतियां क्या है, वो किस तरह से रेट बढ़ाती हैं, उनको रेट बढ़ाने की जरूरत क्यों पड़ी, उनके प्लान क्यों महंगे किए गए, क्या इसका कोई डाटा ट्राई के पास है? क्या ट्राई ने इन कंपनियों से डाटा मांगा है कि आपने रेट क्यों बढ़ाए, क्या जरूरतें पड़ी, क्या दिक्कतें रही?
कौन सी महंगाई की मार, कौन सा दर, ऐसी क्या टैक्सेस आपको बढ़े हैं कि आपको अचानक अपने जो ग्राहकों के हैं उनकी जेब काटने में मजबूर होना पड़ा है? आपने उनके 20 से 25% रेट बढ़ा दी है। अगर 5G में निवेश कर रहे हैं तो उसकी जिम्मेदारी आपकी है, ना कि ग्राहकों की। क्या इस तरह से आप 20 से 25% रेट बढ़ाकर जो 5G में अपना निवेश कर रहे हैं उसको सार्थक करेंगे? अगर आपका बकाया भारत सरकार पर है, आपको भारत सरकार का 1 लाख करोड़ देना है, तो उसकी जिम्मेदारी क्या केवल ग्राहकों की है? ये जिम्मेदारी ग्राहकों की कतई नहीं है, ये जिम्मेदारी कंपनियों की है जो कि ग्राहकों से पहले मुफ्त की आदत डालती है और बाद में मनमाने रेट बढ़ाकर अपनी इस तरह की जो चीज़ें हैं, जो ज़रूरतें हैं, निवेश के लिए आवश्यकता जो आर्थिक पूंजी है, उसकी व्यवस्थाएं आम जनता की जेब पर कैंची चलाकर करती हैं। Telecom regulatory of India TRAI वो संस्था है जो देश में दूरसंचार से संबंधित तमाम चीज़ों को देखती है, समीक्षा करती है, नीतियां बनाती है। पर मुझे आज तक ये समझ में ये नहीं आ पाया कि ये अथॉरिटी जो इंडिया की है वो टेलीकॉम कंपनियों की समीक्षा क्यों नहीं करती। चाहे रेट की बात हो, चाहे टैरिफ की बात हो, चाहे कनेक्टिविटी की बात हो, चाहे पोर्ट की बात हो, चाहे प्रचार की बात हो, चाहे स्पीड की बात हो, चाहे कस्टमर केयर की बात हो, इस जो आपका ट्राई है ये अब तक इन पर कोई समीक्षा क्यों नहीं करता है, इनकी नीतियां क्यों नहीं बनाता है? क्या कारण है, क्या मजबूरियां हैं जो जियो, टेली और एयरटेल, बीआई जैसी बड़ी कंपनियां हैं, इनके कोई स्टैंडर्ड निर्धारित नहीं किए जाते हैं, इनकी कनेक्टिविटी निर्धारित नहीं की जाती है, बड़े-बड़े विचार दिखाए जाते हैं, बड़े-बड़े ऐड दिखाए जाते हैं, पर मामला वही ढाक के तीन पाँच जैसा होता है। कनेक्टिविटी के नाम पर शून्य, फोन अपने आप कट जाता है, फोन लगाया जाता है, कोई दिक्कत नहीं, फिर टावर कम हो जाते हैं, कहीं कहीं टावर होता है, कहीं टावर नहीं होता, कहीं पर टावर में एडजस्टमेंट किया जाता है कि भैया हम हमको सर्विस दे दीजिए। तो इस तरह से अपने टावर नहीं लगा, और टावर की भी अलग एक मानक होते हैं कि आपको टावर कहाँ लगाने, किस जगह पे लगाने हैं और वो आम जनता से कितना दूर होना चाहिए, क्योंकि निश्चित तौर पर टावर से भी रेडिएशन होता है और रेडिएशन का नुकसान भी मनुष्य जीवन पर पड़ता है। पर सबसे बड़ी बात है कि इसके लिए मानक कब बनाए जाएंगे और मानक अगर हैं तो उन मानकों पर काम कब होगा। कहा जाता है कि भरी आबादी में तारक जो टावर है उसकी ऊंचाई निर्धारित होनी चाहिए या बहुत दूर होना चाहिए, उसकी रेंज ऐसी होनी चाहिए कि उसका जो विकिरण है, जो रेडिएशन है, उसका प्रभाव शिशुओं पर, बच्चों पर, आम जनता पर ना पड़े। पर इसको लेके अभी तक जो गाइडलाइंस जारी हुई है उनके फॉलो कितना हो रहा है, उनका पालन कितना कितना हो रहा है, ये तो फिलहाल अपने आप में एक यक्ष प्रश्न है। पर सबसे बड़ी बात यह है कि आज के समय में जो टेलीफोन कंपनियां मनमानी कर रही हैं उसको केवल एक ही एक संस्था रोक सकती है और वो है ट्राई। अब ट्राई इस मामले में संज्ञान कब तक लेती है पता नहीं। दोस्तों, दूसरी सबसे बड़ी बात, अगर टेलीकॉम कंपनी की बात करें तो इनके हिसाब से जो जो साल होता है वो तेरह महीने का होता है।
आम जनता देखती है कि जो साल होता है भारतीय कैलेंडर के हिसाब से बारह महीने का होता है, पर इनके हिसाब से इस साल होता है तेरह महीने का। यानी इनके हिसाब से, हमारे हिसाब से दिन होते हैं वे तीस इकतीस दिन के होते हैं और इनके हिसाब से जो महीने के दिन होते हैं वो अट्ठाईस दिन होते हैं। यानी अट्ठाईस दिन ये करते हैं और अट्ठाईस दिन के हिसाब से ये लगभग लगभग एक साल में तेरह महीने का पैसा आम जनता से लेते हैं। यानी हम तेरह महीने का पैसा इन कंपनियों को देते हैं और इन कंपनियों का जो एक तेरह महीने का औसत है, आप अनुमान नहीं लगाएंगे कि कितने करोड़ों में ये पैसा लोगों से ले रहे हैं। अब तक इसके लेके भी तमाम कंप्लेंट्स ट्राई में की गई, पर मामला वही होता है, अब तक कोई कार्रवाई नहीं हुई। हाँ, ट्राई ने कहा जरूर है कि हम इसको देख रहे हैं, देखा जा रहा है, पर ये जो रेट है अट्ठाईस दिन के जो टैरिफ है वो लगातार चल रहे हैं। इसको लेके अब तक कोई फैसला नहीं हुआ है, ना ही इसको लेके कोई याचिका दाखिल की गई है, ना ही ट्राई ने इसको लेके उनको बुलाया है, कंपनियों के जो सिस्टम है उनसे बातचीत की गई है, ना इसको लेके समीक्षा की गई कि भैया आप लोग जो बारह महीने के या तेरह महीने का पैसा ले रहे हैं इसका जिम्मेदार कौन होगा। मैं आपको बता रहा हूँ, जियो के इस समय देश में लगभग लगभग बयालीस करोड़ यूजर्स हैं। अगर एक साढ़े डेढ़ सौ रुपये प्रति महीने के हिसाब से हम माने कि अगर डेढ़ सौ रुपये प्रति महीना एक आदमी अपना रिचार्ज कराता है तो जियो लगभग लगभग एक महीने में लगभग लगभग तिरसठ हजार करोड़ का अलग से बिजनेस करता है। अगर हम एयरटेल की बात करें और एयरटेल के पैंतीस करोड़ यूजर हैं और पैंतीस करोड़ यूजर अगर एक महीने का आपका डेढ़ सौ रुपये का रिचार्ज कराते हैं मिनिमम, जो एक एडिशनल महीना हो रहा है बारह महीने के अलावा जो तेरहवां महीना है, उससे एयरटेल लगभग लगभग बावन हजार करोड़ का बिजनेस ले लेता है, लाभ ले लेता है। अगर वीआई की बात करें, अगर अट्ठाईस करोड़ यूजर हैं, अट्ठाईस करोड़ यूजर से अगर हम डेढ़ सौ रुपये का गुणा करेंगे तो लगभग लगभग बयालीस हजार करोड़ का लाभ ये कंपनियां इन यूजर से लेती हैं। तो कुल मिला के देखिए, आपने देखा कि बारह महीने की जगह तेरह महीने का जो लाभ है वो कंपनियां ले रही हैं और नुकसान कौन भर रहा है? वो भर रहा है देश की आम जनता। दोस्तों, मोबाइल हमारी ज़रूरतों की आज आम है। बिना मोबाइल के कोई भी काम आज आसान नहीं रह गया है, चाहे व्हाट्सअप हो, चाहे फेसबुक हो, तमाम ऐसी सोशल साइट्स हैं जो कि एंड्रॉयड फ़ोन से चलाई जा रही हैं। और तमाम चीज़ें अगर जो लोग एंड्रॉयड यूज़ नहीं करते हैं तब भी प्रीपेड मोबाइल, छोटे मोबाइल यूज़ करते हैं, जो कि गांव देहात में देखा जाता है कि वो लोग काफ़ी बड़ी संख्या में प्रीपेड मोबाइल यूज करते हैं। मैंने आपको बताया कि देश में लगभग लगभग सौ करोड़ मोबाइल यूजर हैं, तो ये मान के चलिए कि एक सौ पैंतीस सैंतीस करोड़ की आबादी वाला हमारे देश में सौ करोड़ अगर मोबाइल यूजर हैं तो काफ़ी बड़ी संख्या में मोबाइल यूजर मोबाइल को यूज करते हैं और लगातार उसको यूज करने के साथ साथ वो अपनी ज़रूरतों को पूरा करते हैं। पर इन ज़रूरतों को पूरा करने के साथ जो आम जनजीवन है वो भी इस मोबाइल के माध्यम से स्थिति कुछ अव्यवस्थित जरूर होता है, क्योंकि आप देखा जाता है कि जिस तरह से डाटा दिया जाता है, तमाम चीज़ें होती हैं, तो आम जनता इस चीज़ की लती हो चुकी है और इस लत का जो स्थिति है वो अपनी जेब से भुगतान करने के लिए मजबूर है। आपको बता दूं, 2016 में जब जियो ने बहुत कम दाम में शुरुआत की थी, उसके बाद दबाव में अन्य कंपनियां दाम घटा दिए थे, पर उसके बाद लगातार कंपनियां दाम बढ़ाती हैं। एक कंपनी के दाम बढ़ते ही दूसरी कंपनियां भी उसी पटकथा पर चलने लगती हैं और दाम बढ़ा लेती हैं। पर जवाब कोई नहीं देना चाहता ट्राई को कि अगर हमने दाम बढ़ाया है तो क्यों बढ़ा है और अन्य ने दाम बढ़ाया है क्यों बढ़ा है। एक साठगांठ चलती है, पहले एक बढ़ाता है, पिछले हफ्ते एयरटेल और बी आई ने बढ़ाए थे और इस हफ्ते जियो ने बढ़ा दिए एक दिसंबर से। तो सबसे बड़ी बात है कि इस जो दाम बढ़ते हैं इनकी समीक्षा कौन करेगा? समीक्षा भी जरूरी है और आम जनता जब तक इन समीक्षाओं को नहीं समझेगी, इन समीक्षाओं के लिए उग्र नहीं होगी, इन समीक्षाओं के लिए ट्राई से जवाब नहीं मानेगी, तब तक ये जो व्यवस्थाएं हैं जेब पर कैंची चलने की वो चलती रहेंगी। आज आप देखिए देश में जिस तरह से मोबाइल टावर का उपयोग हो रहा है, मोबाइल जनरेशन हो रही है, तमाम काम मोबाइल के माध्यम से हो रहे हैं। आज आदमी मोबाइल की ज़रूरत है, पर इन ज़रूरतों के चलते आदमी अपनी जेब पे कैंची नहीं चलवा सकता है। आज वैसे ही महंगाई दर ज़्यादा है, महंगाई देश में चहुं ओर फैली हुई है, चाहे हम पेट्रोल डीजल की बात करें या तमाम सुविधाओं की बात करें, रोटी की बात करें, खाद्य तेल की बात करें, सब्जियों की बात करें, तमाम चीज़ें हैं जो कि महंगी हैं। पर इन महंगी होने के बावजूद आम जनता इनको झेल रही है और इनसे अपना घर गुजारा बसर कर रही है। पर इन टेलीकॉम कंपनियों को भी सोचना चाहिए कि कोरोना काल में भी ये वही देश है जो कोरोना जैसी विभीषिका को दो साल से झेल रहा है। इस विभीषिका के बीच इस तरह से ग्राहकों की जेब पर डाका डालना, मैं तो डाका ही डालना बोलूंगा दोस्तों, क्योंकि इस तरह से डाका डालना अपने आप में बहुत बड़ा प्रश्न है। आप रेट बढ़ाते हैं, आपको कारण देना चाहिए क्या रेट बढ़ाए हैं, क्या मजबूरी थी। और एक अगर आप अपना प्रचार करते हैं फोर जी स्पीड का, टू जी स्पीड का, तो एक प्रचार आपको इसका भी करना चाहिए कि भाई मैंने ये रेट बढ़ाया है तो क्यों बढ़ाया है, क्या ज़रूरतें रही हैं, अचानक रेट बढ़ा दिए, कोई इसकी सुनवाई नहीं है, ना किसी कोर्ट में, ना किसी व्यवस्थाओं में, ना ट्राई में, और जनता केवल और केवल इसकी भुक्तभोगी है। और आने वाले समय में क्या स्थिति बनती है वो जनता ही जानती है। दोस्तों, तीसरा हमारा मुद्दा जो मोबाइल से संबंधित है वो है व्यवस्थाओं का और कनेक्टिविटी का। कनेक्टिविटी लगातार होती है, हम बोलते हैं हम फोर जी स्पीड जा रहे हैं, फोर जी स्पीड में जा रहे हैं, हम फाइव जी स्पीड जा रहे हैं, तमाम प्रचार होता है, पर आप देखते हैं कि स्पीड केवल नगण्य रहती है। फोन किया जाता है कस्टमर केयर में कि हाँ भाई स्थिति आपकी स्पीड कम आ रही है, हाँ हो जाएगी सर, हो जाएगी, यहाँ टावर कम है, यहाँ ऐसा है, केवल और केवल बयान दिए जाते हैं कस्टमर केयर, केवल आदमी को सहानुभूति दी जाती है, पर कनेक्टिविटी जो हम बोलते हैं उस मामले में कनेक्टिविटी हमारी बहुत कम रहती है। चाहे हम राजधानी लखनऊ की बात करें, चाहे देश की राजधानी दिल्ली की बात करें, तमाम टेलीकॉम कंपनियां हैं, जो कि आज सरकारी कंपनी तमाम आगे हैं, उन व्यवस्थाओं में तमाम आगे हैं, उसके उनके कस्टमर केयर तमाम आगे, तमाम उनको सुविधाएं सरकार की तरफ से दी जाती हैं, चाहे टावर की सेट की बात हो या तमाम जो व्यापारिक व्यवस्थाएं हो, तमाम उनको उनको लाभ मिलता है। उसके बावजूद भी केवल और केवल ग्राहकों के साथ छलावा होता है। हम सपने दिखाते हैं फाइव जी की, फोर जी के, पर आप स्थिति समझिए, क्या हम आज भी टू जी से ऊपर जा पाए हैं? फोर जी की स्थिति होती है, कितना फोर जी चलता है ये सब जानते हैं, कितने जीपीएस की बात करते हैं, कितनी केबी की बात करते हैं स्पीड की, पर वो स्पीड नहीं मिलती है। वाईफाई और अन्य उपक्रमों की बात छोड़ दें तो आज जो मोबाइल यूजर हैं उनको केवल केवल ठगा जा रहा है। केवल फोर जी की स्पीड के नाम पर टू जी स्पीड उनको देते हैं। आप खुद देखते हैं, आप अगर मोबाइल चलाते होंगे तो आपको पता होगा कि आपका मोबाइल लगातार कितनी स्पीड में काम करता है, फाइल डाउनलोड होती रहती है। अगर पोस्टपेड प्लान है, और साथ ही साथ कंपनियां ये भी कहती हैं कि अगर आप हमारे ग्राहक हो, आप हमारे बेहतर सुविधा चाहते हैं तो आप हमारा प्रीमियम प्लान ले लीजिए, पोस्टपेड प्लान ले लीजिए, उसमें आपको बेहतर कनेक्टिविटी मिलेगी। तो यानी जो प्रीपेड वाला बेवकूफ़ है, आप प्रीमियम प्लान लीजिए और बढ़िया कनेक्टिविटी पाइए। अब प्रीमियम प्लान में आप क्या देते हैं, टावर से क्या कनेक्टिविटी देते हैं, किसी को नहीं पता। पर हाँ, प्रीमियम प्लान ले लीजिए, पोस्टपेड प्लान ले लीजिए, आपको बेहतर कनेक्टिविटी मिलेगी, बेहतर लाभ मिलेगा। तो, तो, तो जो जो प्रीपेड हैं उन ग्राहकों का क्या, वो भी तो आपकी सेवाओं को ले रहे हैं, वो, वो भी तो आपको महीने का टैरिफ दे रहे हैं, वो भी तो आपको कॉलिंग ले रहे हैं, फिर उनको प्रीमियम सुविधाएं क्यों नहीं दी जाती हैं? आप, आपने अपने प्रीमियम सुविधाओं के लिए अलग से टैरिफ क्यों बना रखे हैं? आपने अपनी प्रीमियम सुविधाओं के लिए अलग से पोस्टपेड प्लान क्यों बना रखे हैं? उन प्रीपेड यूजर की जिम्मेदारी कौन लेगा जो कि देश में नब्बे करोड़ हैं? कोई नहीं लेगा। कंपनियां आती हैं, अपने प्लान बताती हैं, पोस्टपेड अलग है, प्रीमियम अलग है, और जो प्रीपेड ग्राहक है वो लगातार ठगा जा रहा है। कब प्लान बढ़ जाते हैं, कुछ को तो जानकारी होती है, कुछ को जानकारी ही नहीं होती है। दोस्तों, जो शहर का निवासी है उसको तो पता भी चल जाता है अखबार, मोबाइल, तमाम माध्यमों से कि प्लान बढ़ गया है। पर जो गांव का निवासी है, जिसको जानकारी नहीं है, जो केवल मोबाइल को उठाना और बात करना जानता है, उसको पता ही नहीं होता है कि कब प्लान बढ़ा लिया गया है, कब उसके जेब पर कैंची चला दी गई है। वो केवल जब रिचार्ज कराने जाता है तो उसको पता चलता है कि जो एक, एक सौ उनचास का प्लान था वो एक सौ उन्यासी का हो चुका है। किसी को नहीं पता। तो जो देश की जनता जो लगभग लगभग साठ परसेंट ग्रामीण क्षेत्र में रहती है, जिसको इस बात की जानकारी नहीं है, जिसको इस बात का इल्म नहीं है कि प्लान महंगे हो चुके हैं, वो लगातार ठगी जा रही है। सुनवाई होती है, हम भी ये सोचते रहते हैं, ये इंतजार करते रहते हैं कब ट्राई इस पर कोई बड़ा कदम उठाएगा, कब ट्राई इन टेलीकॉम कंपनियों की नीति की समीक्षा करेगा, कब ट्राई इन टैरिफ प्लानों को देखेगा, कब ट्राई पूछेगा कि 20 से 25 परसेंट रेट क्यों बढ़ा है, कब ट्राई पूछेगा कि 4G की जगह 2G की स्पीड कब आ रही है, कब ट्राई पूछेगा कि टावर की कनेक्टिविटी कैसी है, कब ट्राई पूछेगा कि टावर के सही मानक में लगाया गया है कि नहीं लगाया गया है।
कस्टमर केयर काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। अगर किसी के पैसे गलत ढंग से कट गए हैं उसके मोबाइल सिम के अकाउंट से, तो वो वापस मिले हैं कि नहीं मिले हैं, इसकी समीक्षा कब होगी ये आज तक किसी को नहीं पता, और ना आने वाले भविष्य में जिस तरह से आज काम हो रहा है किसी को पता चलेगा। दोस्तों, जियो 21% रेट बढ़ाए, एयरटेल वीआई 20 से पच्चीस परसेंट का अपने टैरिफ जो है वो महंगे कर लिए, रेट बढ़ा लिए, पर इसका खामियाजा केवल और केवल आम जनता भुगत रही है। आम जनता जो कि हमारे देश की है, और देश की जनता का सबसे बड़ा योगदान देश की इकोनॉमी में होता है। अगर आम आदमी मोबाइल को यूज नहीं करेगा तो टेलीकॉम कंपनियों की भी आय बंद हो जाएगी। पर चूंकि मोबाइल आज के समय में एक ज़रूरत का संसाधन बन चुका है, ज़रूरत का सामान बन चुका है, बिना मोबाइल के आज की ज़िंदगी को सोचना भी बेमानी है। पर इस बेमानी के साथ साथ हमको ये भी देखना है कि इस तरह की जो बेमानी हम आज मोबाइल की लत लगा चुके हैं, मोबाइल को यूज करते हैं, मोबाइल को यूज करना हमारी मजबूरी भी है और शौक भी है, पर आम जनता कब तक इसकी जो टेलीकॉम कंपनियां हैं उनकी मनमानी का शिकार होती रहेंगी। कोई तो ऐसा दिन आएगा, कोई तो ऐसा समय आएगा जब ट्राई इन कंपनियों से पूछेगा कि आपने अगर रेट बढ़ाए तो क्या मजबूरी रही है। आप प्रचार प्रसार करते हैं, आप four G two G speed का प्रचार करते हैं, आप, आप तमाम चीज़ों का प्रचार करते हैं, पर आपको भी ये पूछना पड़ेगा कि आपने रेट बढ़ाए है, उसकी आधार क्या है, उसकी ज़रूरतें क्या है, उसकी दिक्कतें क्या थी कि आपने अचानक से इस तरह से रेट बढ़ा दिए। पहले एक कंपनी बढ़ाती है, उसके देखा देखी अन्य कंपनियां बढ़ा लेती हैं, पर स्पीड में अब तक कोई व्यवस्था नहीं की गई। जो स्पीड है वो केवल प्रीमियम ग्राहकों की बनाई गई है, पोस्टपेड प्लान के लिए बनाई गई है, प्रीपेड के लिए कौन जिम्मेदार होगा ये पता नहीं। तो दोस्तों, सबसे बड़ी बात है कि आज के समय में जो एक प्रश्न है वो है टेलीकॉम कंपनियों की जो प्लान है उसकी समीक्षा करनी होगी। और ट्राई से मेरा इस कार्यक्रम के माध्यम से ट्राई से निवेदन भी है कि एक आम जनता के नुमाइंदे होने के नाते इसको देखें और इसकी समीक्षा करें कि जिस तरह से प्लान बनाए गए हैं क्या जिम्मेदारी रही है, क्या जरूरतें रही हैं जिसलिए इनको प्लान बनाए। और साथ ही साथ जो सबसे बड़ा लूप पॉइंट है वो है तेरह महीने का आम ग्राहक तेरह महीने का पेमेंट कर रहा है टेलीकॉम कंपनियों को। इनके हिसाब से जो महीना होता है भारतीय पंचांग के हिसाब से वो अट्ठाईस दिन का होता है, जबकि भारतीय पंचांग के हिसाब से महीना तीस और इकतीस दिन का होता है। एक जो महीना होता है तीस दिन के हिसाब से अट्ठाईस दिन का इन्होंने कंपनियों ने कर दिया है, उसके हिसाब से जो साल होता है वो बारह की जगह तेरह महीने का हो गया है। यानी जो ग्राहक है उससे तेरह महीने का पैसा लिया जा रहा है और पैसा लिया क्या जा रहा है, वसूला जा रहा है।
तो उम्मीद करता हूं ट्राई इस मामले में जरूर कोई कदम उठाएगी और इन टेलीकॉम कंपनी की जो मनमानी है उसको रोकती नजर आएगी। तो दोस्तों, आज की Baat Apne Desh में हमने बात की मोबाइल जो कंपनियां हैं उनकी मनमानी की। आगे फिर किसी बड़े मुद्दे के साथ फिर होगी मुलाकात। तब तक के लिए मुझे इजाजत दीजिए, नमस्कार।